So hello everyone, welcome back to another analysis video of The Lost Trader. तो गाइज बात करते हैं अपन ने जो कल, अ, लेवल दिए थे उनका क्या इम्पैक्ट आज पड़ा है, क्या वो लेवल ब्रेक होके हमें मोमेंटम दिए हैं या नहीं। गाइस कल मैंने एक अपसाइड का, अ, लेवल बनाया था 35,000, वहाँ से मैंने ये बोला था कि अगर ये ब्रेक होता है तो आप एक अपसाइड मोमेंटम का एक ट्रेड उठा सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो उस, उसके बाद जैसे ही वो ब्रेक हुआ है उसके बाद BANKNIFTY ने एक अच्छा खासा मूव अपने को दिया है। तो गाइस जो डाउन साइड का जो अपना, अ, लेवल था वहाँ तक वो पहुँचा ही नहीं, एक रेंज ज़रूर क्रिएट हुई है मार्केट में, अ, और मतलब अपसाइड मूव ज़रूर गया है बट ऑप्शंस में उतने ज़्यादा मूव नहीं आए हैं। यानी कि अगर 300-400 पॉइंट मूव हुआ भी है BANKNIFTY, लेकिन ऑप्शंस जो है 60-70 पॉइंट भी मूव नहीं हुए। तो अपना ये लेवल काफ़ी अच्छा था, 35,000 एक अच्छा सपोर्ट दिया था अपसाइड मूव के लिए। तो गाइस बात करते हैं कि कल मार्केट कैसा परफॉर्म करने वाला है। बस कल के जो मैंने लेवल डिसाइड किए हैं वो ये हैं कि पहली चीज़ हो सकता है कि ये जो अपसाइड जो मोमेंटम कंटिन्यू है वो एक प्रीवियस डे का जो रेंज है वो कंटिन्यू रहे अपसाइड मोमेंटम के साथ ही। तो हो सकता है कल एक और बड़ी कॉल की रैली अपने को देखने को मिल जाए। तो गाइस ऊपर के लिए, अ, कॉल के लिए कल मेरा जो स्ट्रॉन्ग लेवल रहेगा वो है thirty, thirty five thousand six hundred का। अगर ये ब्रेक होता है 35,600 तो अपन एक अच्छे खासे टारगेट के साथ एक कॉल, कॉल को लॉन्ग कर सकते हैं या पुट को शॉर्ट कर सकते हैं कल के लिए। और डाउन साइड के लिए गाइस वही सेम, सेम रहेगा लेवल जो मेरा, जहाँ से अपने को रिजेक्शन मिला है आज कम से कम 1 2 3 बार रिजेक्शन मिला है और पहले भी रिजेक्शन मिलते आए हैं, वो है 34,900। तो गाइज़ मेरा यही सजेशन रहेगा कि अगर आपको पुट में एंट्री लेनी भी है, बट मैं कंफर्म नहीं हूँ इस चीज़ के लिए, मुझे लगता है, हो सकता है मैं गलत भी हो जाऊँ, मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि, अ, यहाँ से बहुत बार रिजेक्शन आया है BANKNIFTY में, तो कल अपने को इसमें भी मूव मिल सकता है अगर ये डाउन साइड एंट्री अपने को लेनी है तो। कल अगर ये 34,900 को ब्रेक करता है तो अपन BANKNIFTY में पुट बाई कर सकते हैं या कॉल को शॉर्ट कर सकते हैं। और अपसाइड के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया, अच्छा खासा यहाँ ये 35,600 एक अच्छा खासा सपोर्ट बनेगा BANKNIFTY के लिए, क्योंकि वो बहुत दिनों बाद अपने हाई पे है, करीब 1 से 2 हफ्ते बाद वो अपने हाई पे है और वो ब्रेक करेगा तो अपने को ऊपर का एक मूव मिल सकता है। और, अ, इसके साथ में ये सेंटिमेंट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जो इन्हें, इसने, इन्होंने ये क्रूड ऑयल के लिए जो डिसीजन बनाया है वो भी एक बेटर, अ, बेटर ऑप्शन है और बेटर सपोर्ट दे रहा है अपने को कॉल साइड में एंट्री लेने के लिए। गाइस अपने को यही देख के चलना है, मतलब कल आप अच्छी खासी क्वांटिटी में अगर चाहो भी तो ट्रेड कर सकते हो, बट यही है कि लॉस छोटा लेना है और लंबे प्रॉफिट के लिए वेट करना है। जैसे कि आज का ही मैंने आपको शायद प्रॉफिट के वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा, अगर नहीं भी देखा हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में डाल दूंगा, तो आप देख लेना। तो आज गाइस टोटल मैंने प्रॉफिट 1500 का ही बुक किया है। तो ये कोई ऐसे बहुत बड़ा प्रॉफिट मैंने बुक नहीं किया है, क्योंकि मैंने एंट्री ली थी 35,000 के टूटने के बाद और वो मुझे ऊपर का मूव, मूव नहीं दे रहा था, इसलिए मैंने छोटे में ही उसको एग्जिट किया। मैंने लॉस में नहीं, छोटा प्रॉफिट है छोटा लॉस है तो चलेगा, प्रॉफिट बड़ा होना चाहिए बट लॉस बड़ा नहीं होना चाहिए। छोटा लॉस लो, पहले ट्रेड छोटा लॉस, दूसरा ट्रेड छोटा लॉस, लेकिन अगर अच्छा खासा मूव मिल गया है तो अपने को लंबे के लिए वेट करना है, उसको बड़े पॉइंट्स के लिए वेट करना है। क्वांटिटी छोटी हुई तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। BANKNIFTY है पचास सौ पॉइंट, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट के मूव इसमें अच्छे से मिल सकते हैं, बट आपको स्ट्राइक प्राइस सही से सेलेक्ट करनी है। नब्बे रुपये वाली जो है मंडे के दिन तीन सौ की नहीं हो जाएगी, भले मार्केट कितना ही मूव कर दे। तो यही है, सही स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करो, सही दिन सेलेक्ट करो और सेंटिमेंट्स के बेसिस पे ही अपने को ट्रेड लेना है, एक लेवल बना लेना है, उसके बाद ही अपने को एंट्री लेनी है। तो गाइज़ यही थे अपने पुट के और कॉल के अपसाइड डाउन साइड दोनों के ये लेवल थे। तो कल इसी में अपने को ट्रेड करना है, कल मैं भी इसी में ट्रेड करूँगा। ये सिर्फ BANKNIFTY का ही बता रहा हूँ क्योंकि निफ्टी में मैं ट्रेड नहीं करता, तो मैं BANKNIFTY का ही एनालिसिस आपको बता दे रहा हूँ। कल मैं इसी तरीके से ट्रेड करूँगा। अगर ये यहाँ से, अगर ये ओपन होते ही इसको ब्रेक कर देता है तब मैं अपने लेवल्स को थोड़ा सा और ऊपर करूँगा 200% कंफर्मेशन के लिए कि मुझे अ, और अच्छा ट्रेड लेना है। अगर ये दो, कल 200 पॉइंट या 300 पॉइंट, अ, क्योंकि वो डिपेंड करेगा एस जी एस निफ्टी के ऊपर, कल ये 200 या 300 पॉइंट, अ, गैप अप देता है तो मेरा लेवल 36,000 का हो जाएगा। 36,000 अगर ये ब्रेक करता है तो फिर मैं कॉल में एंट्री लूँगा। और सेम चीज़ सेम तरीके से अगर, अ, डाउन साइड एंट्री होती है तो इस ले-, ये जो मेरा, अ, रेजिस्टेंस है ये और नीचे आ जाएगा और थोड़े से नीचे मूव के साथ मैं उसमें एंट्री लूँगा। ज़बरदस्ती छोटे-छोटे पॉइंट्स निकालने के लिए ज़बरदस्ती एंट्री नहीं लेना है, वरना लॉस के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो गाइस इतना ही था आज की एनालिसिस वीडियो में। कल अपन देखते हैं कि क्या होता है मार्केट में, हो सकता है कोई नई न्यूज़ आ जाए, उस हिसाब से अपने को ट्रेड लेना। Thank you.